हेलो गाइस, नमस्कार, जोहार, सत श्री अकाल। Exam Fighter No 1 पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और uttar pradesh assistant professor exam 2024 के क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां पे हम लोग UPHESC assistant professor paper 1 का प्रिपरेशन कर रहे हैं। और Paper 1 में हमारा जो जीएस का सेक्शन है ना, वहां पे आपको इंडियन हिस्ट्री पढ़नी है। और इंडियन हिस्ट्री में हमारा कौन सा पढ़ना है, फ्रीडम स्ट्रगल। तो फ्रीडम स्ट्रगल से जुड़ा हुआ एक सेट हम लोग पांच सॉल्व करेंगे और सिर्फ सेट ही नहीं सॉल्व करेंगे बल्कि प्रैक्टिस सेट के साथ साथ हम लोग डिटेल डिस्कशन भी करते हैं, जिसके माध्यम से आपका डिटेल कॉन्सेप्ट भी आ जाएगा, ताकि आपसे एक प्रश्न के साथ साथ चार प्रश्नों को एक साथ कवर कर सकते हैं, क्योंकि जो चार ऑप्शन है हम लोग उसको डिटेल में डिस्कशन करते हैं। हमारा टारगेट है 25 प्लस आउट ऑफ 30, 30 नंबर का आपका Paper 1 होगा, जिसमें हम लोग 25 प्लस स्कोर किस प्रकार करें, इसी के तहत ये तैयारी चल रही है। तो यूनिट 5 हमारा क्या है, इंडियन हिस्ट्री। यूनिट 5 में इंडियन हिस्ट्री से जुड़ा हुआ एक सेट को बनाते हैं। चलिए क्लासेस में इंटर करते हैं हम लोग। ये आपका इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से जुड़ा हुआ प्रश्न रहने वाला है, सभी एक से बढ़कर एक प्रश्न आपको यहाँ से मिलने वाले हैं। तो पहला प्रश्न आप सभी के लिए है, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक। सहायक संधि चलाया था अंग्रेजों ने, किसने चलाया था, कौन सा अंग्रेज ने, किस गवर्नर जनरल के काल में चला सहायक संधि? तो लॉर्ड वेलेजली के काल में यह काफी फेमस हुआ था। तो वही सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक कौन था? अवध का नवाब, हैदराबाद का निजाम, पेशवा बाजीराव द्वितीय या ट्रावनकोर का राजा। अगर सिर्फ ये नहीं पूछा वेलेजली की सहायक संधि है ना, सीधे पूछा सहायक संधि। सहायक संधि पहले भी थी, ठीक है। तो सहायक संधि को सबसे पहली बार भारतीय इतिहास में अगर किसी ने स्वीकार किया था वो था अवध। इसने 1765, 1765 में ही इसे स्वीकार कर लिया था सहायक संधि को। सहायक संधि का मतलब है तो अंग्रेजी सैनिक को किराए पर रखना, अंग्रेजी सेना को किराए पर रखना। सामान्य भाषा में समझिए, अंग्रेजी सेना को किराए पर रखना। अंग्रेज किसी राजा को सैनिक देते थे, चलिए हमने आपको 1000 सैनिक दिया, 1000 सैनिक के बदले आप हमको क्या दीजिएगा, उसका चार्ज। तो जब भारतीय शासक नहीं दे पाते थे तो सीधे वो कहते थे कि हमको इसका इतना बड़ा ज-, जमीन दे दीजिए जहां से हम रेवेन्यू कलेक्ट करके अपना खर्चा चला सके। तो 1765 में ही अवध के नवाब ने इसे एक्सेप्ट कर लिया था सहायक संधि को। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगला है, सर थॉमस मुनरो किन वर्षों में मद्रास के गवर्नर रहे थे? सर थॉमस मुनरो किन वर्षों में मद्रास के गवर्नर रहे? सर थॉमस मुनरो मद्रास के गवर्नर बने थे तो किस काल में बने थे वो? 1820 से 27, 1819 से 1826 या 1822 से 29 या 1818 से 1825। तो सर थॉमस मुनरो जो मद्रास के गवर्नर थे वो 1820 से लेकर 27 तक थे। और थॉमस मुनरो क्यों फेमस थे? एक अंग्रेजों ने भूमि बंदोबस्त व्यवस्था चलाई थी, रैयतवाड़ी। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था को किसने चलाया था? रीड और थॉमस मुनरो ने ही चलाया था, ठीक है। तमिलनाडु के बारह महल से इसका स्टार्टिंग किया था रीड और मुनरो ने, इसीलिए थॉमस मुनरो भारतीय इतिहास में प्रसिद्ध है। तो ये कहाँ के गवर्नर थे? मद्रास के। किस दौर में? 1820 से लेकर 27 के बीच में। तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल मैसूर राज्य के प्रशासन को अपने नियंत्रण में ले लिया था, है ना। ये आरोप लगाया कि कुशासन है इस राज्य में, क्या है, कुशासन, अच्छा से शासन नहीं चलाया जा रहा है, इसीलिए उसके पर, उस राज्य को यानी मैसूर राज्य को प्रशासन को अपने हाथों में ले लिया। तो किस गवर्नर जनरल के काल में ये हुआ, तो ये पूछा जा रहा है। Lord Wellesley, Lord Hastings, Lord William Bentinck या लॉर्ड हार्डिंग। तो ये हुआ था आपका लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय। लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय इसने क्या ना मैसूर राज्य को अंग्रेजी नियंत्रण में शामिल कर लिया था कुशासन के आरोप लगाकर। अगला है आपका, निम्नलिखित में बंगाल के गवर्नर जनरल में से कौन एक तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंध था? अंग्रेजों और मैसूर के बीच जो युद्ध हुआ था वो कितने युद्ध हुए थे? टोटल चार युद्ध हुए थे। टोटल आंग्ल मैसूर युद्ध कितने हुए थे? चार हुए थे। इसमें से पूछा जा रहा है निम्नलिखित बंगाल के गवर्नर जनरलों में से कौन एक तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के से संबंध था, यानी तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर कौन था? तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय पूछा जा रहा है। तो तृतीय आंग्ल मैसूर कब से कब तक चला था ये आपको पहले पता करना होगा। सेवनटीन आपका सेवनटीन नाइनटी से नाइन्टी टू, सेवनटीन नाइन्टी से नाइन्टी टू, सत्रह सौ नब्बे से बिरानवे के बीच तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध चला था। उस समय कौन थे? वारेन हेस्टिंग्स नहीं, ये तो 1784 में चले गए थे, है ना, वारेन हेस्टिंग्स नहीं होगा। लॉर्ड कॉर्नवालिस, सर जॉन शॉर या लॉर्ड विलियम कैवेंडिश बेंटिंक। तो बेंटिंक का तो 1800 की कुछ कार्यकाल है, 1830 से 35 है, तो आपका यहाँ पर ये हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस, ये 1786 से ही यहाँ पर आ गए थे, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस का कार्यकाल ये मिल रहा है। तो बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे उस समय तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। बी नंबर आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई? भारत में पहला रेलवे लाइन किस गवर्नर जनरल के समय बिछाई गई थी? तो Lord Dalhousie, Lord Wellesley, Lord Curzon या लॉर्ड लिटन। तो पहला रेलवे लाइन भारत में कब आया था भाई? पहला रेलवे लाइन कब आया था? तो अठारह सौ तिरपन में आया था, 1853 में। और कहां से कहां तक चली थी? मुंबई से थाने के बीच चली थी। तो प्रथम रेलवे लाइन आया था कब? 1853 में, 1853 में। और उस समय हमारा क्या था, कहां से कहां तक? मुंबई से थाने तक। तो 1853 में कौन से यहाँ पर गवर्नर जनरल थे, ये आपको सोचना होगा। Lord Dalhousie, Lord Wellesley, Lord Curzon या लॉर्ड लिटन। तो आपका क्या हो जाएगा? Lord Dalhousie, Lord Dalhousie option हो जाएगा, क्योंकि यही अठारह सौ तिरपन में भारत के गवर्नर जनरल थे। क्योंकि वेलेजली का कार्यकाल आपका अठारह इधर सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ पांच होता है, इसका सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ पांच था, 1799 टू 1805 था। लॉर्ड कर्जन का आपका 1905 के आसपास इनका कार्यकाल था, क्योंकि जब बंग भंग आंदोलन हुआ तो उस समय ये थे। लॉर्ड लिटन 1878 के आसपास थे, 1878 के आसपास थे, यानी अठारह सौ तिरपन में किनका हो जाता है? लॉर्ड डलहौजी का। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, लॉर्ड डलहौजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? कर्जन के प्रशासन की तुलना मुगल शासक औरंगजेब से किस भारतीय नेता ने करी थी? बाल गंगाधर तिलक या गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी या एनी बेसेंट। तो ये आपका गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा था कि कर्जन मुगल शासक औरंगजेब के तरह कार्य करता है, औरंगजेब से उसकी तुलना करी थी। क्वेश्चन नंबर सेवन, फूट डालो और राज करो की रणनीति अपनाई गई थी। फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई गई थी, यानी डिवाइड करना है भारतीयों को हिंदू और मुसलमानों में तोड़ना है और यहां पर राज करो, इस प्रकार की नीति किसने अपनाई थी? लॉर्ड कर्जन द्वारा, लॉर्ड मिंटो द्वारा, लॉर्ड डलहौजी द्वारा या लॉर्ड वेलेजली द्वारा। देखिए यहाँ इन दोनों ही ऑप्शन सही लग रहा है ना, इसमें से आपको जो सबसे ज्यादा सही है वो उस पर जाना है। तो भारत में जो विभाजन हुआ ना, अगर विधिवत तरीके से देखें तो यहाँ पे लॉर्ड मिंटो एक्ट आया था ना, लॉर्ड मिंटो एक्ट आया था, मॉर्ले मिंटो एक्ट जिसको बोलते थे, एटीन।
में, है ना, 1809 में मॉर्ले मिंटो एक्ट आया था। इसने क्या हुआ, मुसलमानों के लिए अधक अदर क्या बोलता अलग से निर्वाचक मंडल का व्यवस्था कर दिया। तो यानी एक तरह विधिवत रूप से अगर विभाजित करने का कोई प्रयास किया गया तो लॉर्ड मिंटो द्वारा किया गया था। कर्जन हालांकि बंग भंग के समय जब बंगाल का विभाजन किया तो वो भी उनका वही था, फूट डालो राज करो का ही एक एग्जाम्पल था। लेकिन यहाँ पर सबसे सटीक, क्योंकि इसने एक्ट लाया था, इसने एक्ट लेके आया था, इसलिए सबसे ज्यादा सटीक हमारा बी होगा। ए भी सही है, अगर बी नहीं रहता तो एक ही ओर हम जा सकते थे कर्जन की ओर। भारत में अंग्रेजों के समय प्रथम जनगणना हुई थी। अंग्रेजी शासन काल में भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? भारत में प्रत्येक 10 वर्ष पे जनगणना होती है ना, तो पहली बार जनगणना कब हुई थी ये आपसे पूछा है। प्रथम जनगणना, प्रथम जनगणना कब हुई थी? लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में, जी नहीं। लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में, जी नहीं। लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में, जी। लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में। देखिए यहाँ दोनों ही सही है, दोनों ही सही है। पहली बार पूछा जा रहा है तो लॉर्ड मेयो के साथ लोग चलेंगे। अगर यहां पूछ देगा पहली बार विधिवत, एक टर्म देखिएगा विधिवत, है ना, ये बस ट्रायल था। लॉर्ड मेयो के समय वाला क्या था, पायलट प्रोजेक्ट कोई प्रोग्राम चलता है ना, तो उसी तरह ये विधिवत नहीं था, ये बस ट्रायल था, है ना। देखेंगे इसके समय ट्रायल हुआ, लॉर्ड मेयो के समय क्या हुआ, ट्रायल हुआ, यानी पहली बार कब हुआ, लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में ट्रायल के रूप में। और ये वास्तविक रूप से कब आरंभ हुआ, रिपन के काल में। अगर यहाँ विधिवत या वास्तविक वर्ड जोड़ देगा तो फिर हम लोग रिपन की ओर चलेंगे, या अगर मेयो ऑप्शन में नहीं रहेगा तो रिपन की ओर जाएंगे। यहाँ भी ऑप्शन आपका दोनों ही सही है, तो लेकिन ज्यादा सही क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका सी है, इसीलिए हम लोग लॉर्ड मेयो की तरफ राइट आंसर बनाएंगे। किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में की गई, है ना, उसके कार्यालय में घुस के भारतीय क्रांतिकारी ने उस पर छुरा भोंक दिया और उसकी हत्या कर दी। वो कार्यालय में ही थे, एकमात्र गवर्नर जनरल है या वायसराय उसको बोल सकते हैं, वायसराय है जिनकी हत्या उसके कार्यालय में ही कर दी गई थी। वो कौन थे, लॉर्ड कर्जन, रिपन, मेयो या फिर वेलेजली। तो लॉर्ड मेयो, लॉर्ड मेयो की हत्या उसके कार्यालय में ही छुरा भोंक कर कर दी गई थी। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश भारत की, ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण किसके काल में क्रियान्वित हुआ? यानी भारत की जो राजधानी पहले कहाँ थी, कलकत्ता। भारत की राजधानी पहले कहाँ थी, कलकत्ता। तो कलकत्ता से राजधानी कहाँ चला गया, शिफ्ट होकर दिल्ली। कलकत्ता से राजधानी स्थानांतरित होकर दिल्ली चला गया। तो किसके कार्यकाल में हुआ था, Lord Minto, Lord Chelmsford, Lord Hardinge या फिर लॉर्ड डिरिंग। तो सबसे पहले आपको यह जानना होगा कलकत्ता भारत की राजधानी कब बनी। ये बना आपका नाइनटीन।
नाइनटीन उन्नीस सौ बारह में, है ना, नाइनटीन ट्वेल्व। तो उन्नीस सौ बारह, तो उन्नीस सौ बारह यहाँ पर किसका कार्यकाल बनता है? उन्नीस सौ बारह आपका लॉर्ड हार्डिंग का बनता है, तो लॉर्ड हार्डिंग सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये सी होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा और यहाँ पे सी है, ऑप्शन नंबर सी, तो लॉर्ड हार्डिंग के कार्यकाल में, ठीक है, ऑप्शन सी। तो ये हमारा दस प्रश्न था एमसीक्यू, जिसके माध्यम से हम लोग UPHESC Assistant professor के लिए प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं। और ऐसे ही सारे यूनिट का, जितने भी यूनिट यहाँ पे, सारे यूनिट का प्रैक्टिस सेट आपको सॉल्व कराया जाएगा। तो आप भी चाहते हैं क्लासेस को ज्वाइन करना तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और एवरी डे, एवरी डे आपको क्लासेस नाइट नाइन पीएम को क्लासेस मिल जाएगी। नाइन पीएम को रिकॉर्डेड क्लासेस चैनल पे अपलोड कर दी जाती है और आपको वहां से क्लासेस मिल जाएगी। आपको इसके लिए कोई फीस, कोई पेमेंट नहीं है, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक करके रख लीजिएगा। आपको प्रतिदिन रात को नौ बजे क्लासेस की वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगी। आपको अगर सब्सक्राइबर आप रहेंगे तो आप तक नोटिफिकेशन जाएगी, आप क्लासेस को देख पाएंगे। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल एक नए क्लास में। इसी के साथ आप सभी से विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।